आगे आपको वर्णों को आगे हमने वर्गीकृत किया है, कितने भागों में किया है? तीन भागों में आगे इसका वर्गीकरण किया है। नमस्कार, स्वागत है आपका Vijaypath Education में। आज मैं हिंदी के टॉपिक वर्ण रचना के साथ आई हूँ, जो कि हिंदी का सबसे फर्स्ट टॉपिक है। तो स्टार्ट करते हैं वर्ण रचना के साथ। सबसे पहले वर्ण के बारे में जानेंगे कि वर्णमाला या वर्ण होते क्या हैं, तो उसके बारे में जान लेते हैं। परिभाषा दी हुई है, मुख से निकलने वाली प्रत्येक सार्थक ध्वनि को वर्ण कहते हैं, या फिर हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि भाषा की सबसे लघुतम, लघुतम मीन्स सबसे छोटी इकाई को क्या कहेंगे? वर्ण कहेंगे। ठीक है जी। हिंदी में वर्णों की मूल संख्या जो है वो है 44। ये आपको पता होगा सभी को, अगर नहीं है तो फिर भी हम ये वाली जो मूल संख्या है वर्णों की वो ही करते हैं 44, और टोटल संख्या जो है वो है 52। ठीक है जी। मूल संख्या 44, जो मूल संख्या 44 इसमें आती है तो वो मूल संख्या जो है वो कैसे आती है? वो आती है आपकी 11 स्वर प्लस 33 व्यंजनों को मिलाकर, तो टोटल संख्या होगी आपकी 44। ठीक है जी। अगली जो आपकी कुल संख्या है वो है 52। तो कुल संख्या कैसे बनती है बावन, वो मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा बता देती हूँ, आगे भी एक्सप्लेन करूंगी, आगे भी डिटेल में दिया गया है, लेकिन मैं यहाँ शुरुआत में आपको थोड़ा सा बता देती हूँ। तो वो जो बनते हैं आपके 52, यानी कि टोटल हमारी वर्णमाला की संख्या वो कैसे बनती है, 11 आपके स्वर आते हैं, 33 आपके व्यंजन आते हैं, ठीक है जी, दो आपके अयोगवाह आते हैं, प्लस चार आपके संयुक्त व्यंजन आते हैं, प्लस दो आपके उत्क्षेपित व्यंजन आते हैं। ठीक है जी। तो टोटल संख्या होगी 33 प्लस 11 कितने हुए, 44 प्लस 2 45, 46, 46 प्लस 4 50 और 50 प्लस 2 52। ठीक है जी। तो ये कैसे बने हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। 11 इसमें आएंगे आपके स्वर, 33 इसमें आपके आएंगे व्यंजन, दो इसमें आपके आएंगे अयोगवाह, ना तो शुद्धतः स्वर ना तो शुद्धतः व्यंजन। ठीक है जी। चार इसके इसमें आपके आएंगे जो आपके संयुक्त व्यंजन हैं वो, और दो आपके इसमें आएंगे उत्क्षेपित व्यंजन, उत्क्षेपित व्यंजन जिनको हम द्विगुण व्यंजन भी कहते हैं। ठीक है जी। तो ये टोटल संख्या होगी 52, बावन। ठीक है जी। आगे चलती हूँ। आगे आपको वर्णों को आगे हमने वर्गीकृत किया है, कितने भागों में किया है, तीन भागों में आगे इसका वर्गीकरण किया है वर्ण का।
सबसे पहले जो वर्गीकरण किया है वो है उच्चारण स्थान के आधार पर, यानी कि उच्चारण स्थान के आधार पर हमने इसका सबसे पहला जो वर्गीकरण है वो किया है। दूसरा किया है इसका वायु संवेग के आधार पर। तीसरा इसका किया है तारु या तारु तत्व, जिसको हम कहते हैं तारु के आधार पर। तो पहले वाले वर्गीकरण पर चलते हैं उच्चारण स्थान के आधार पर, यानी कि जो हम उच्चारित करते हैं स्वर और व्यंजन वो ही। तो उच्चारण स्थान के आधार पर पहला है उच्चारण स्थान के आधार पर वर्ण। तो आपको यहाँ पे परिभाषा भी दी गई है कि संपूर्ण वर्णों को दो रूपों में बांटा गया है। कौन कौन से? पहला है आपका स्वर वर्ण और दूसरा है आपका व्यंजन। ठीक है जी। स्वर और व्यंजन होते क्या हैं वो जानेंगे। तो सबसे पहले बात करती हूँ स्वरों की। तो स्वरों की संख्या मैंने आपको पीछे बता दी है कि स्वरों की संख्या कितनी होती है, ग्यारह। ठीक है जी। तो ग्यारह संख्या होती है, उसके बारे में जानेंगे, स्वरों के उच्चारण स्थान के बारे में जानेंगे, स्वरों के भेदों के बारे में भी जानेंगे थोड़ा सा डिटेल से। तो ये हिंदी का मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि ये हिंदी का जो है वो फर्स्ट टॉपिक है, पहला टॉपिक। यानी कि जैसे हम जब भी छोटे बच्चे से मैं एक एग्जांपल देना चाहूँगी कि जब हम छोटे बच्चों को पढ़ाना स्टार्ट करते हैं, उसका यानी कि जैसे स्टार्टिंग टाइम होता है, प्री नर्सरी टाइम, जब उसको डाला जाता है क्लासेस में, तो उसको स्टार्ट करते हैं हम वर्णमाला से, जो बहुत ही ज़रूरी हिस्सा है, क्योंकि चाहे आपका कोई भी शब्द है वो भी वर्णमाला से बनेगा, एक वाक्य जो है वो भी शब्दों को मिलाकर बनेगा, तो वो सारे वर्णों से ही स्टार्ट होते हैं। ठीक है जी। तो स्टार्ट करते हैं स्वर से। आ, होता क्या है स्वर? जिन वर्णों का अपना स्वतंत्र अस्तित्व होता है, जिनके उच्चारण में बहुत कम समय लगता है, यानी कि जो स्वर वर्ण हैं वो बिना किसी की सहायता से बोले जाते हैं और इनको बोलने में बहुत कम समय लगता है, किसी और की आवश्यकता इनको नहीं पड़ती, ये अपने आप में ही स्वतंत्र हैं, सक्षम हैं इतने कि ये खुद बोले जाते हैं, यानी कि किसी और की जरूरत नहीं पड़ती। जैसे मान लो किसी काम के लिए हमें किसी दूसरे की आवश्यकता पड़ती है, वैसे ही और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो यानी कि स्वावलंबी, यानी कि अपने पैरों पर खड़े होते हैं, तो वैसे ही जो स्वर हैं उनको किसी की आवश्यकता नहीं है, वो अपने आप में ही स्वतंत्र हैं, बोलने के लिए सक्षम हैं। तो स्टार्ट करती हूँ। संख्या कितनी है स्वरों की? ग्यारह। पीछे भी मैंने आपको बताया जब वर्णमाला की टोटल संख्या जो बताई थी पूरी की, तब मैंने आपको बताया था कि ग्यारह जो हैं वो स्वर हैं। कौन कौन से हैं? अ है, आ है, छोटी ई है, बड़ी ई है, उ, उ बड़ा उ लंबी साउंड देता है, री है, ए है, ए है, ओ है और आओ है। ठीक है जी। ये ग्यारह संख्या जो है वो स्वरों की है। तो स्टार्ट करती हूँ। अ, आ, ई, ई, उ, उ, री, ए, ए, ओ, आओ। ठीक है जी।
स्वर वाला टॉपिक चला है तो आगे इसके भेदों के बारे में भी जानेंगे। तो भेद कर लेते हैं, फिर बाद में इसका मैं उच्चारण स्थान भी आपको डिटेल से बताऊंगी, जो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो प्रश्न होते हैं वो उच्चारण स्थान से भी आ सकते हैं, आपके भेदों से भी आ सकते हैं, आपकी संख्या भी पूछ सकते हैं। तो ये सारा ही टॉपिक जो है वो बहुत ज़रूरी टॉपिक है, महत्वपूर्ण है। तो स्वर वर्ण के भेद, तो स्वर वर्ण के मुख्य दो भेद हैं और कुल भेदों की संख्या कितनी है? चार। लेकिन मेन मेन जो या मुख्य जो भेद हैं वो केवल दो हैं। तो बात करते हैं, सबसे पहला भेद कौन सा है? सबसे पहला भेद है ह्रस्व स्वर, दूसरा भेद दीर्घ स्वर, तीसरा भेद संयुक्त स्वर, चौथा भेद प्लुत स्वर। ठीक है जी, आगे कुछ यहाँ पे बताया भी है एक नोट, वो भी बता देती हूँ कि कुछ विद्वानों को संयुक्त स्वर दीर्घ स्वर को एक साथ जोड़कर स्वर वर्ण के भेद कुल तीन मानते हैं, परंतु स्वर वर्ण कल कुल चार भेद मानने चाहिए। यानी कि स्वर वर्णों के कुल कितने भेद मानने चाहिए? चार भेद जो हैं वो मानने चाहिए। ठीक है, और मेन जो है, मुख्य जो है वो केवल दो हैं, एक आपका ह्रस्व और एक आपका दीर्घ, जो मुख्य इसके दो भेद हैं। संयुक्त स्वर जो है वो दीर्घ स्वर से निकला है और प्लुत स्वर का उपयोग हम हिंदी में बहुत कम करते हैं, इसका ज़्यादातर जो उपयोग है वो हम संस्कृत में करते हैं। तो स्टार्ट करती हूँ ह्रस्व स्वर से कि होता क्या है। जिन स्वर वर्णों के उच्चारण में अत्यंत कम समय लगता है उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें कहते हैं हम ह्रस्व स्वर कहते हैं। और इनकी संख्या कितनी है? चार। कौन कौन से हैं? अ, ई, उ, छोटा उ और री, क्योंकि इनकी मात्राएं जो हैं वो छोटी लगती हैं, तो जिन शब्दों में या जिन वर्णों में हम छोटी मात्रा के उपयोग करते हैं, इनकी छोटी मात्रा लगाते हैं, उनको बोलने में बहुत कम समय लगता है। यानी कि छोटी मात्राएं मात्राओं वाले जो भी शब्द होते हैं, जो भी वर्ण होते हैं, वो बहुत कम समय लेते हैं बोलने के लिए। ठीक है जी, आगे स्टार्ट करती हूँ। और ये मेन भेद है स्वर का। थोड़ा सा ऊपर आपको बताया भी है कि ह्रस्व जो है वो स्वर वर्ण को मूल स्वर वर्ण भी कहते हैं। अगला है आपका, और यहाँ पे ये बताया कि जो इसमें यूज किया गया है आपका अ, तो अ को हिंदी वर्णमाला का शहीद वर्ण भी कहते हैं वो। चलिए जी दूसरे भेद पे चलते हैं। तो दूसरा आपका है दीर्घ स्वर, जो कि स्वर का मुख्य भेद है। तो दीर्घ स्वर क्या होता है? जिन स्वर वर्णों के उच्चारण में ह्रस्व स्वर से दो गुना, मतलब दुगना समय, थोड़ा सा अधिक समय लेते हैं ये बोलने में, उसे दीर्घ स्वर कहते हैं। तो इन दीर्घ स्वरों की जो मूल संख्या है वो है तीन और कुल संख्या है सात। तो ह्रस्व प्लस सॉरी संयुक्त प्लस दीर्घ, ठीक है जी। ह्रस्व नहीं है, संयुक्त है यहाँ पे, क्योंकि ह्रस्व अपना अलग से है। संयुक्त प्लस दीर्घ तो टोटल संख्या हुई सात, क्योंकि दीर्घ स्वर से ही संयुक्त स्वर जो है वो निकला है। तो इसकी मूल संख्या है तीन। कौन कौन से हैं? आ, ई और उ, मतलब बड़ी मात्राओं वाले, ठीक है जी। बड़ा ई और बड़ा उ और आ के साथ ऑलरेडी अ के साथ आ की मात्रा, तो इनको बोलने में ऑलरेडी थोड़ा सा ज्यादा समय लगता है ह्रस्व की अपेक्षा। बात करते हैं तीसरे भेद की स्वर के। तो तीसरा भेद है आपका संयुक्त स्वर। जो स्वर वर्ण दो स्वर वर्णों से मिलकर बनते हैं उन्हें संयुक्त स्वर कहते हैं। इनकी संख्या है चार, ऊपर भी आपको बताई है। तो चार कौन कौन सी है? तो चार इनकी संख्या है ए, औ, ए और औरत वाला आओ, ठीक है जी। तो आगे इनका बताया भी है कि ये कैसे मिलकर बने हैं। तो अ आ प्लस ई ई, यानी कि बड़ा अ, सॉरी अ या बड़ा आ या छोटी ई या बड़ा ई, इनको मिलाकर बना है। अ या ई को मिलाकर बना है आपका ए। अ आगे बताया है तो अ भी इसी तरह से है, ठीक है जी। अगला है ए, अ आ प्लस ए ए। अगला है औ, अ आ प्लस ओ औ। आगे है, ये हुए आपके संयुक्त स्वर तक, ठीक है जी। चार संख्या बताई थी, कौन कौन सी? ए, औ, ए, ए और औ, ठीक है जी। आगे नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं, यानी कि लास्ट इसका स्वर का जो लास्ट भेद है वो है प्लुत स्वर वर्ण। इसका है जिस स्वर वर्ण के उच्चारण में ह्रस्व स्वर से तिगुना समय लगता है उसे क्या कहते हैं हम? प्लुत स्वर कहते हैं, ठीक है जी, उसे कहते हैं प्लुत स्वर। और इसकी संख्या केवल एक है, मतलब इसका एकमात्र उदाहरण दिया गया है ओम, क्योंकि प्लुत स्वर का जो उपयोग है वो संस्कृत भाषा में ज्यादा करते हैं हम, मंत्रोच्चारण में इसका उपयोग ज्यादा होता है। तो ओम को सभी मंत्रों का जनक माना जाता है, तो इसलिए प्लुत स्वर का ये एकमात्र उदाहरण है ओम, ठीक है जी। तो यहाँ तक तो हुए आपके यानी कि जो स्वरों के जो भेद थे वो। अगला उच्चारण स्थान के बारे में बात करेंगे, स्वरों के उच्चारण स्थान के बारे में। तो स्वरों का जो उच्चारण स्थान है वो मैं यहाँ पे आपको बताती हूँ वन बाय वन करके। तो उच्चारण स्थान, तो सबसे पहले बात करेंगे अ और आ की। तो अ आ का उच्चारण स्थान जो है स्वर का वो है आपका कंठ से।
दूसरी बात करूंगी दीर्घ सॉरी ई और बड़ी ई की, तो इनका उच्चारण स्थान जो है वो है तालु से। अगली बात करूंगी छोटा ऊ और बड़े ऊ की, तो इसका उच्चारण स्थान है आपका ओष्ठ। ओष्ठ मतलब हमारे होंठ, तालु मतलब हमारे मुख का ऊपर वाला पार्ट अंदर से। अगली बात करूंगी री की, तो री का उच्चारण स्थान है आपका मूर्धा। मूर्धा होता है कंठ और मुख का बीच वाला भाग। अगली बात करूंगी ए ए की, तो ये आपके कंठ और तालु दोनों से बोले जाते हैं। नेक्स्ट है आपका ओ आओ, कंठ और ओष्ठ दोनों से बोले जाते हैं। ठीक है जी, तो ये हुए आपके स्वरों का जो उच्चारण स्थान था। अ आ कंठ से यानी कि हमारे गले से, ई ई छोटा ई और बड़ा ई हमारे तालु से यानी कि हमारे मुख के ऊपर वाले पार्ट से, उ ऊ हमारे ओष्ठ ओष्ठ से, ओष्ठ मतलब हमारे होंठों से। ठीक है जी, इनको बोलते समय हमारे होंठ जो है वो राउंड होते हैं। री आपके मूर्धा से यानी कि कंठ और मुख का बीच वाला भाग। बात की जा रही है यहाँ पे, तो इससे रिलेटेड भी आपको बहुत सारे आ सकते हैं, जैसे र के ऊपर या रंक, पंख, पंकज। ठीक है जी, बहुत सारे ऐसे शब्द होते हैं जिनके ऊपर हम अंग की बिंदी लगाते हैं, तो वो सारे क्या कहलाएंगे आपके अयोगवाह कहलाएंगे अगर इकट्ठे पूछे जाएं तो। उसके बारे में मैं आप, आपको बता रही हूँ कि अगर इकट्ठा पूछा जाएगा दोनों के बारे में, अंग या आह इनमें से, तो आप इनको अयोगवाह कहेंगे। अब बात करते हैं इनके अलग अलग की। ठीक है जी, तो अलग की मैं बात करूं तो अंग को कहते हैं अनुस्वार। अनुस्वार अर्थात मुख व नाक दोनों से उच्चारित स्वर। मुख व नाक दोनों से उच्चारित स्वर आपके क्या कहलाएंगे, अनुस्वार कहलाएंगे। सेम उदाहरण वो ही रहेगा, इसमें सिर्फ आपको अंग से रिलेटेड ही प्रश्न पूछा जाएगा, यानी कि आहा इसमें शामिल नहीं है अनुस्वार में, अलग से है ये। और अगला अगर आहा से रिलेटेड आता है तो उसको कहते हैं हम विसर्ग, यानी कि विसर्गें होती हैं जो किसी भी वर्ण के या शब्द के पीछे ऐड होती हैं, उनको हम विसर्ग कहते हैं। ठीक है जी, तो यहाँ तक आपका यानी कि आ, मैंने आपको इसके भेदों के बारे में बताया स्वर के, आगे इनके उच्चारण स्थान के बारे में बताया, और आगे इनका यानी कि जो अंग और आह ना तो शुद्धतः स्वरों में ऐड होते हैं और ना ही शुद्धतः व्यंजनों में ऐड होते हैं, उसके बारे में बताया। आगे चलते हैं, आगे आपको वही संख्या बताई गई है जो मैंने आपको पीछे स्टार्टिंग में क्लियर की थी, वही। ठीक है जी, वही वर्ण की परिभाषा है, यानी कि भाषा की सबसे लघुतम वाक ध्वनि को हम वर्ण कहते हैं।
अथवा वर्णों के समूह को वर्णमाला कहा जाता है, यानी कि जो हमारी वर्णमाला है, वर्ण है पूरे, उनके पूरे टोटल समूह को वर्णमाला कहेंगे। तो टोटल संख्या वो ही 52 यहाँ पे दी गई है, ठीक है जी। जो जितना मैंने करवाया वो यहीं पे है। जैसे अयोगबा आपको बताए मैंने अभी दो, ठीक है जी। स्वरों की कुल संख्या की हमने 11, मैंने आपको व्यंजनों की संख्या 39 वो भी आपको पीछे बताई। व्यंजन का टॉपिक हम कल स्टार्ट करेंगे। अयोगवाह की संख्या पीछे की दो, ना तो शुद्धतः स्वर और ना ही शुद्धतः व्यंजन, ठीक है जी। टोटल संख्या मैंने आपको पीछे जो थी वो टोटल वर्णमाला की संख्या जो थी वो बताई थी, टोटल वर्णमाला की संख्या थी 52, ठीक है जी। तो आज के लिए हम इतना ही करेंगे, यानी कि एक पार्ट हमने इस टॉपिक का किया है स्वर, कल करेंगे दूसरे पार्ट के साथ व्यंजन के साथ स्टार्ट। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।